हेलो दोस्तों, मेरा नाम है दिशा बिष्ट गौड़ और आप देख रहे हैं JagranJosh डॉट कॉम। और इस वीडियो में आज हम आपको बताने वाले हैं कुछ Current Affairs के क्वेश्चंस और क्या क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं और उनके सही जवाब क्या होंगे, उनके बारे में भी बात करेंगे। साथ ही इस वीडियो के एंड में एक सवाल आपको देंगे जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर देना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ।
पहला सवाल है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को हाल ही में किस देश की सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? आपके ऑप्शन हैं सूरीनाम, श्रीलंका, मालदीव और बांग्लादेश। सही जवाब है ऑप्शन ए सूरीनाम। भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को सूरीनाम के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। सूरीनाम के राष्ट्रपति चंद्रिका प्रसाद संतोखी ने इस बात की घोषणा की है। मुर्मू तीन दिवसीय राजकीय यात्रा पर सूरीनाम पहुंची है, जहां भारत के विदेश मंत्रालय ने ट्वीट के माध्यम से इस बात की जानकारी दी कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को सूरीनाम के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार Grand Order of the Chain of the Yellow Star से सम्मानित किया गया है। सूरीनाम दक्षिण अमेरिका के उत्तर पूर्वी तट पर स्थित एक छोटा सा देश है। अगला सवाल है, एनआईआरएफ की ओवरऑल रैंकिंग 2023 में कौन सा इंस्टीट्यूट टॉप पर है? आपके ऑप्शंस हैं आईआईटी कानपुर, आईआईटी खड़गपुर, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास और भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान दिल्ली। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास। शिक्षा और विदेश राज्य मंत्री राजकुमार रंजन सिंह ने national institutional ranking framework NIRF ranking जारी की है, जिसमें आईआईटी मद्रास ने लगातार पांचवें बार समग्र श्रेणी के तहत अपनी रैंक वन बरकरार रखी है। साथ ही लगातार आठवें वर्ष सर्वश्रेष्ठ इंजीनियरिंग संस्थान के रूप में भी पहले नंबर पर बना हुआ है। भारत रैंकिंग 2023 के लिए समग्र श्रेणी विशिष्ट और या डोमेन विशिष्ट रैंकिंग के तहत इस वर्ष की रैंकिंग में कुल 5,543 संस्थानों को शामिल किया गया। अगला सवाल है, आईएसएसएफ जूनियर विश्व कप 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में किसने गोल्ड मेडल जीता है? आपके ऑप्शंस हैं सौरभ चौधरी, संजीव राजपूत, अनीश भानवाला और धनुष श्रीकांत। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी धनुष श्रीकांत। धनुष श्रीकांत ने जर्मनी के सुहल में आईएसएसएफ जूनियर विश्व कप में पुरुषों की 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में जीत हासिल की है और इस टूर्नामेंट में ये भारत का तीसरा गोल्ड मेडल है। धनुष ने 24 शॉट के फाइनल में दो सौ उनचास दशमलव चार का स्कोर कर गोल्ड मेडल पर अपना नाम किया है और इस इवेंट में सिल्वर मेडल स्वीडन के पोंटस कालिन को मिला है। भारत की स्टीक मिक्स्ड टीम ने कांस्य पदक जीता है। अंडर 20 एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में भारत के किस खिलाड़ी ने स्वर्ण पदक जीता? आपके ऑप्शंस हैं अविनाश साबले, मुरली श्री शंकर, सिद्धार्थ चौधरी, संदीप कुमार। सही जवाब है ऑप्शन सी सिद्धार्थ चौधरी। भारत के सिद्धार्थ चौधरी ने दक्षिण कोरियाई में अंडर 20 एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप की पुरुषों की शॉट पुट स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है। सिद्धार्थ ने पुरुषों के शॉट पुट में उन्नीस दशमलव पाँच दो मीटर के व्यक्तिगत बेस्ट थ्रो के साथ स्वर्ण पदक जीता। शिवम लोहाकरे जेवलिन और सुष्मिता लंबी कूद लॉन्ग जंप ने अपनी स्पर्धाओं में रजत पदक जीते हैं। Central board of film certification के अध्यक्ष के ने नया मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। सीबीएफसी के अध्यक्ष कौन हैं? आपके ऑप्शंस हैं गजेंद्र चौहान, मुकेश खन्ना, उदित नारायण, प्रसून जोशी। सही जवाब है option D Prasoon Joshi. Central board of film certification यानी सीबीएफसी के अध्यक्ष प्रसून जोशी ने मुंबई में सीबीएफसी के संशोधित वेबसाइट और नए मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है, जिसकी मदद से सीबीएफसी अधिकारियों को उनके डेस्क और मोबाइल उपकरणों का पर काम करने में आसानी होगी। सीबीएफसी वेबसाइट नई और आगामी अपडेट की प्रदान करेगी। सीबीएफसी भारत सरकार के सूचना प्रसारण मंत्रालय के तहत एक वैधानिक फिल्म प्रमाणन निकाय है। भारत के पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज पोत एमवी एम्प्रेस को किस देश के लिए रवाना किया गया? आपके ऑप्शंस हैं बांग्लादेश, श्रीलंका, मालदीव, थाईलैंड। सही जवाब है ऑप्शन बी श्रीलंका। केंद्रीय बंदरगाह, नौवहन और जलमार्ग मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने चेन्नई से श्रीलंका के लिए भारत के पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज पोत एमवी एम्प्रेस को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। साथ ही चेन्नई में सत्रह दशमलव दो एक करोड़ रुपए की लागत से अंतर्राष्ट्रीय क्रूज पर्यटन टर्मिनल को भी शुरू किया गया, जो देश में क्रूज पर्यटन के एक नए युग की शुरुआत है। और इस अवसर पर केंद्रीय मंत्री सोनोवाल ने बंदरगाह के अधिकारियों के साथ बंदरगाह पर पच्चीस सौ पेड़ पौधे भी लगाए। अब बात करते हैं पिछले वीडियो के सवाल की। पिछले वीडियो में आपसे सवाल पूछा गया था, विश्व पर्यावरण दिवस हर साल कब मनाया जाता है? आपके ऑप्शन थे तीन जून, चार जून, पाँच जून और छह जून। इसका सही जवाब था ऑप्शन सी पाँच जून। हर साल पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। और इस वर्ष पर्यावरण दिवस की पचासवीं वर्षगांठ यानी एनिवर्सरी भी मनाई गई। और इस वर्ष विश्व पर्यावरण दिवस की थीम थी बीट प्लास्टिक पॉल्यूशन। इस अभियान के तहत प्लास्टिक प्रदूषण के समाधान पर केंद्रित है और विश्व पर्यावरण दिवस के इतिहास 50 साल पुराना है, जिसकी शुरुआत स्टॉकहोम, स्वीडन में मानव पर्यावरण पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के साथ हुई थी। और इस सम्मेलन के परिणाम स्वरूप संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनईपी की स्थापना 19 जून 1972 को हुई थी। अब बात करते हैं आज के सवाल की। आज का सवाल है किसे हाल ही में न्यूजीलैंड के दूसरे सबसे बड़े सम्मान से सम्मानित किया गया है? ऑप्शंस हैं जेंडिका अर्डन, राहुल गांधी, पीयूष गोयल, जो बाइडन। और आपको सही जवाब अगर पता है आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के दे सकते हैं। अगली वीडियो में हम आपको इसका सही जवाब बताएंगे। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।